सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को, बेल आइकन प्रेस कर ले जीएसटी इनकम टैक्स वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello everyone, welcome to our YouTube channel. कई बार हमें डाउट होता है कि असेसी ने जो हमें GST Number दिया है वो सही नहीं है, तो हम उसको कैसे चेक करें कि दिया हुआ GST Number सही है या नहीं है। इसके लिए हम सबसे पहले G S T dot G O V dot in पे जाना है, search tax payer, search by GST number. इसमें हमें GST Number डालना है। GST Number डालने के बाद कैप्चा कोड, तो अगर एक GST Number सही है तो ये इसको पिक कर लेगा और पूरा एड्रेस हमें दिखा देगा। साथ में जिन गुड्स में वो असेसी डील कर रहा है वो भी शो कर देगा। किसी ने हमें GST Number दिया और वो सही नहीं है तो हमारे पास एक और अल्टरनेट है कि उस GST Number PAN number से बनता है। स्टार्टिंग के दो डिजिट स्टेट कोड, उसके बाद पैन नंबर, फिर वन जेड और चेक डिजिट। जनरली GST Number का यही फॉर्मेट रहता है। तो हमारे को मान लो किसी ने GST Number ये, ये GST Number आखिर में हमें वन जेड ए दे दिया, तो हम बीच का पिक कर लें। और सर्च बाय पैन का ऑप्शन भी हमारे पास है, सर्च बाय GSTN, UIN या सर्च बाय पैन। पैन को भी जब हम सर्च करेंगे, कैप्चा कोड की रिक्वायरमेंट हमें रहेगी, तो यहाँ भी दिखा देगा कि इस पैन नंबर पे कितने GST Number है। उसके बाद हम जो GST Number चाहे वो सर्च कर सकते हैं। सेकेंडली, ये सर्च एक और रेलिवेंस रखता है कि जब भी हम GST Number सर्च करते हैं तो एड्रेस भी आ जाता है, फर्म नेम भी आ जाता है, साथ में वो गुड्स भी आ जाते हैं जिनमें वो असेसी डील कर रहा है। मान लो कोई असेसी मोबाइल एसेसरी में काम कर रहा है और वो हमें कोई और बिल काट के दे रहा है, तो इससे पता चल सकता है कि वो कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ कर रहा है या कुछ ना कुछ गलत कर रहा है। और एक और बेनिफिट है कि हम असेसी को चेक कर सकते हैं कि ये असेसी रेगुलरली अपनी रिटर्न फाइल कर रहा है या नहीं कर रहा। यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है show filing table. Show filing table पे हम क्लिक करेंगे तो हमें शो कर देगा कि असेसी कब तक की रिटर्न फाइल कर चुका है, with date of filing of return, कि असेसी ने कौन कौन सी रिटर्न फाइल की और कब कब की है। मान लो थ्री बी नौ जुलाई को ये फाइल कर रहा है, तो मतलब ये रिटर्न टाइमली फाइल कर रहा है। G S T R one due date तेरह है, नौ को फाइल हुई, तो मतलब रिटर्न ये टाइमली फाइल किया जा रहा है। हम मई का भी बैक डेट का सारा डाटा हम उसमें चेक कर सकते हैं, एनुअल रिटर्न भी इसमें आ रहा है। तो इस तरह ये सर्च हमें कुछ और रेलिवेंस भी देती है कि पहली बात GST Number सही है या नहीं है, second address, third firm name, fourth ये सी प्रैक्टिकली या प्रिंसिपल कौन से ऑब्जेक्ट में या कौन से आइटम में डील कर रहे हैं, एंड मेन और सबसे कि एस रिटर्न फाइल कर रहा है या नहीं कर रहा, कर रहा है तो टाइमली कर रहा है या नहीं कर रहा। और तो ये एक टूल एक GST Number सर्च के साथ बहुत सारे और इन्फॉर्मेशन में दे रहा है और जो हमारे लिए बहुत रेलिवेंट है। अगर हम कोई नई पार्टी से डील कर रहे हैं तो हम इसे अपरेंटली चेक कर सकते हैं कि ये पार्टी जेन्युइन है या नहीं है। जेन्युइननेस को हम ऐसे चेक करेंगे जिस आइटम का वो हमें बिल दे रहा है वो आइटम मेनली उसके प्रिंसिपल में है या नहीं है, या उसके एच एस एन कोड उसके जीएसटी पोर्टल पे ऐड है या नहीं है। सेकेंडली वो रिटर्न फाइल कर रहा है या नहीं कर रहा। थर्डली इसका एड्रेस जीएसटी पोर्टल पे भी सेम है या नहीं है, या जहाँ से वो बिलिंग कर रहा है वो एड्रेस जीएसटी पोर्टल पे अपडेटेड है या नहीं है। तो एक ही छोटा सा टूल है लेकिन ये इम्पैक्ट बहुत बड़ा है और ये सारा डाटा वेरीफाइड है क्योंकि जीएसटी पोर्टल पे ही हम सर्च कर रहे हैं, जिस पोर्टल पे हम रिटर्न फाइल कर रहे हैं, जो पोर्टल गवर्नमेंट हमें दे रही है इन्फॉर्मेशन के लिए, तो ये जो भी इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ से मिलेगी वो बिल्कुल वेरीफाइड मिलेगी, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। तो होपफुली ये वीडियो आपको हेल्प करेगा कि कोई असेसी का GST Number से हम सर्च कर सकते हैं कि जीएसटी के ऑनलाइन में ये क्या एड्रेस शो कर रहा है, रिटर्न टाइमली फाइल कर रहे हैं या नहीं कर रहा, या कौन सा आइटम ये डील कर रहा है, जिससे अगर उससे डील करना चाहते हैं या कोई बिजनेस कर रहे हैं तो हमें फ्यूचर में जाके कोई दिक्कत या डिस्प्यूट ना हो। इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करूंगा। Thank you.